इस वीडियो में आज हम सीखेंगे सेक्शन एक्सरसाइज 4.3 जो कि है डॉक्यूमेंट को तैयार करने के हवाले से फॉर इंटरनेशनलाइजेशन एंड एक्सेसिबिलिटी, यानी आपके डॉक्यूमेंट की एक्सेसिबिलिटी हर बंदा की पहुंच में हो, हर बंदा उसको समझ सके। और अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को इंटरनेशनल फॉर्मेट में, यानी कि किसी भी मुल्क का शख्स आपके डॉक्यूमेंट को रीड करना चाहे तो वो कैसे रीड कर पाएगा, ये एक्सरसाइज इस हवाले से है। तो सेक्शन एक्सरसाइज 4.3 के पहले प्रोजेक्ट की तरफ चलते हैं। पहला प्रोजेक्ट है कि open the Word Expert four dash three one four dash three A document. इस डॉक्यूमेंट को हमने ओपन कर लेना है। इस डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए हम जाते हैं अपने एक्सरसाइज फोल्डर में और ऑब्जेक्टिव 4 में हमारे पास ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे मौजूद है। इस डॉक्यूमेंट के ऊपर जब मैं डबल क्लिक करता हूँ तो ये डॉक्यूमेंट मेरे सामने ओपन हो जाता है। और इस डॉक्यूमेंट का अगर हम एक दफ़ा रिव्यू कर लें ताकि हमें एक्सरसाइज करने में आसानी रहे, तो ये हमारे सामने मौजूद है। लेकिन सॉरी, ये हमने ओपन करना था फोर डैश थ्री डॉक्यूमेंट, तो हमने गलत डॉक्यूमेंट ओपन कर लिया था। अब ये जो है एक्चुअल डॉक्यूमेंट है, इसके ऊपर आपने काम करना है। पहला टास्क ये है कि run the spelling checker to discover the spelling errors in the document. आपने क्या करना है कि इसके ऊपर स्पेल चेक आपने अप्लाई करना है। स्पेल चेक अप्लाई करने के लिए हम क्या करते हैं कि अपने इस कंप्लीट जो हमें यहाँ पे टैब नज़र आ रही है, यहाँ से हम जाते हैं रिव्यू टैब पे। रिव्यू टैब में जाने के बाद यहाँ पे हम अपना स्पेलिंग इसको जो है वो चेक कर पाएंगे। तो यहाँ से स्पेलिंग को ढूंढने के लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास स्पीच का ऑप्शन है, ये एक्सेसिबिलिटी के हवाले से है, ये लैंग्वेज के हवाले से है, और इसी तरह से यहाँ पे ट्रैकिंग है। अगर हम होम टैब में आते हैं तो यहाँ पे भी हमारे पास कहीं पे भी स्पेलिंग का ऑप्शन विजिबल नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें एक काम ये करना पड़ेगा कि यहाँ से आ, हमें अगर स्पेलिंग का ऑप्शन नहीं मिल रहा अपने इस डॉक्यूमेंट में, तब हम एक और काम कर सकते हैं। वो क्या कर सकते हैं कि हम फाइल के ऊपर क्लिक करते हैं, मोर पे जाते हैं, ऑप्शंस पे जाएंगे। ऑप्शंस पे जाने के बाद हम कस्टमाइज रिबन पे क्लिक करेंगे और फिर आपको यहाँ पे जितने भी टूल्स हैं वो तमाम आपको यहाँ पे नज़र आ जाएंगे। अब जैसे हम यहाँ पे आते हैं तो ये देखें, ये स्पेलिंग एंड ग्रामर का एक ऑप्शन मौजूद है। अब यहाँ पे ये वैसे तो आ, आपको कहीं पे भी नज़र नहीं आ रहा, तो यहाँ पे हमारे पास एक टैब थी फेवरेट के नाम से, जो एक दफ़ा हमने पहले बनाई थी। या आप एक न्यू टैब क्रिएट कर सकते हैं। हम एक काम करते हैं, हम एक न्यू टैब क्रिएट कर लेते हैं और उस न्यू टैब को हम आ, इसका हम नाम यहाँ पे रखेंगे, इसका नाम हम रख लेते हैं स्पेलिंग चेक, स्पेलिंग चेक।
तो अब ये न्यू, अब इसके अंदर हम एक टूल इंसर्ट करने जा रहे हैं, वो क्या है, स्पेलिंग एंड ग्रामर का। यानी स्पेलिंग एंड ग्रामर जो है वो इस ग्रुप में इंसर्ट हो जाएगी। और इस ग्रुप जो स्टेप का जो पहला ग्रुप होगा इसका नाम हम यहाँ पे रख देते हैं। इसके लिए हम कोई सिंबल भी रख सकते हैं। लेट सपोज ये हमने एक सिंबल सेलेक्ट कर लिया। डिस्प्ले नेम हम इसका रख लेते हैं चेक योर वर्क। ओके के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए अब ये स्पेलिंग चेक का हमने एक टैब यहाँ पे इंसर्ट कर दिया है। ओके के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। अब आपको यहाँ पे तलाश करते हैं, ये देखें स्पेलिंग चेक के नाम से मैंने एक टैब इंसर्ट किया है और इस टैब में मेरे पास ये एक ऑप्शन मौजूद है स्पेलिंग एंड ग्रामर का। उसके लिए आप एक शॉर्टकट की भी प्रेस कर सकते हैं F7 के नाम से। F7 आप प्रेस करेंगे तो खुद ब खुद ये ऑप्शन काम करना शुरू कर देगा। अब जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो अब ये आपके इस डॉक्यूमेंट का रिव्यू स्टार्ट हो चुका है, जहाँ पे जो स्पेलिंग उसको गलत नज़र आएगी वो आपको हाईलाइट कर देगा अंडरलाइन रेड कलर से, और उसकी जो सही सजेशन है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो उसने क्या किया कि उसको रिप्लेस कर दिया। अगला वर्ड आ रहा है कोलैप्स, जो कि गलत लिखा हुआ है। यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ चेंज ऑल, तो जहाँ जहाँ पे कोलैप्स लिखा हुआ होगा वहाँ पे ये स्पेलिंग आपकी करेक्ट हो जाएगी। उसके बाद फिर हमारे यहाँ पे डॉक्यूमेंट की जो स्पेलिंग है वो करेक्ट नहीं आ रही, तो उसके लिए इसने हमें तीन ऑप्शंस दे दिए हैं। क्या ये आप रखना चाहते हैं, या ये एक और वर्ड है, और इसके अलावा ये अगर आप रखना चाहते हैं तो ये भी आप रख सकते हैं। तो अब टू मेक योर डॉक्यूमेंट या टू मेक योर डॉक्यूमेंट्स, ये आप डिपेंड करता है कि आप इसमें से कौन सा सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी तरह अब अगला वर्ड आ रहा है प्रोफेशनली, यहाँ पे भी स्पेलिंग मिस्टेक है, इसकी जो सजेशंस हैं वो हमारे सामने यहाँ पे आ रही हैं। अब इसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं to make your documents look professional, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे आएगा प्रोफेशनल। उसके बाद फुटर की स्पेलिंग में तीन दफ़ा ओ लिखा हुआ है, यहाँ पे फुटर आ जाएगा। तो स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक हमारा कंप्लीट हो चुका है और ये अब हमारा डॉक्यूमेंट बिल्कुल ठीक है स्पेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अब ये था हमारा task number one. Task number two में आपने क्या करना है कि set the proofing language for the whole document to English United States and then run the spelling checker again. अब आपने क्या करना है कि प्रूफिंग लैंग्वेज जो है उसको आपने English से English यूनाइटेड किंगडम से यूनाइटेड स्टेट्स में कन्वर्ट करना है और फिर से स्पेल चेक करना है। हो सकता है कोई ऐसा वर्ड हो जो कि यूके की लैंग्वेज के हिसाब से गलत हो, वो आपको आइडेंटिफाई करके देगा। Notice any errors that were skipped in the previous step, और कोई भी एरर आपको नज़र आते हैं तो उसको आपने नोटिस करना है और फिर आपने उसको ठीक कर लेना है। तो प्रूफिंग लैंग्वेज को सही करने के लिए हम आते हैं रिव्यू पे और यहाँ पे आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है लैंग्वेज का, और यहाँ से हम लैंग्वेज पे आते हैं तो सेट प्रूफिंग लैंग्वेज का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है।
तो इस वक्त हम जिस लैंग्वेज की बात कर रहे हैं वो कौन सी लैंग्वेज है, वो English यूनाइटेड स्टेट की है और इसको हमने as a proofing language set set कर लिया है। अगर मैं यहाँ पे करता हूँ do not check spelling और ग्रामर, तो फिर इस लैंग्वेज का हमें फ़ायदा नहीं होगा कि हम इसके हवाले से स्पेलिंग और ग्रामर चेक नहीं कर पाएंगे, इसलिए आपने इस चेक बॉक्स को सेलेक्ट नहीं करना। ओके के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। अब हमारी proofing language English United States set हो चुकी है। अब दोबारा चेक कर लेते हैं कि हमारे डॉक्यूमेंट में कहीं कोई स्पेलिंग है, तो लैंग्वेज प्रूफिंग सेट करने के बाद भी हमारे इस डॉक्यूमेंट में कोई मिस्टेक नहीं है। अगर हम आ, वैसे आते हैं यहाँ पे रिव्यू टैब में लैंग्वेज लैंग्वेज में आते हैं, सेट प्रूफिंग लैंग्वेज में, तो इसमें आप देख सकते हैं आपको बहुत सारी लैंग्वेजेस नज़र आ रही हैं। अभी अगर मैं यहाँ पे English यूनाइटेड किंगडम सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट कर देते हैं, ओके पे क्लिक करेंगे। अब हमने English को यूनाइटेड किंगडम वाले सेलेक्ट कर ली। अब अगर हम स्पेल चेक करते हैं तो अब भी इसका स्पेलिंग एंड चेक बिल्कुल ठीक है। तो ये था हमारा टास्क नंबर टू। तो इस वीडियो के अंदर हमने सेक्शन एक्सरसाइज 4.3 के हवाले से जो हमारा आ, पहला प्रोजेक्ट था जिसमें हमने स्पेल चेक और प्रूफिंग लैंग्वेज के हवाले से बात करनी थी, उससे मुतालिक तमाम टास्क कंप्लीट कर लिए हैं।